तो चलिए आज के इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग हमारी दुनिया का चौथा अध्याय वायुमंडल एवं इसका संगठन को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं बच्चों कि वायुमंडल किसे कहते हैं। तो वायुमंडल जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं, धरातल से कई सौ किलोमीटर ऊपर तक वायु पाई जाती है और हमारे पृथ्वी के चारों तरफ़ भी वायु पाई जाती है, जिसे हम वायुमंडल कहते हैं। एवं इसका संगठन संगठन का अगर अर्थ आप सरल शब्दों में समझे तो संगठन का अर्थ होता है मेल, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं इस लेसन को हम लोग। सीमा, सुरेश, राधा एवं रमेश मैदान में खेल रहे थे। अचानक सुरेश ने कहा, राधा, तुम अपनी नाक और मुँह कितनी देर तक बंद रख सकती हो? राधा ने कहा, मैं अभी ऐसा करके देखती हूँ। राधा ने अपनी नाक और मुँह हाथों से बंद किया, लेकिन कुछ ही सेकंड में उसने हाथ हटा लिए क्योंकि उसे बेचैनी होने लगी थी। क्योंकि नाक बंद करने से वह सांस नहीं ले पा रही थी और उसे बेचैनी और घुटन हो रहा था। बारी बारी से सबने ऐसा किया, परंतु कुछ ही सेकंड में सबकी सांस टूट जा रही थी। रमेश ने पूछा, ऐसा क्यों हो रहा है? सीमा ने कहा, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि सांस लेने के लिए वायु यानी हवा आवश्यक है, जो नाक या मुँह के रास्ते हमारे शरीर में प्रवेश करती है, जो नाक बंद होने पर शरीर में प्रवेश नहीं कर पा रही है। राधा ने कहा, क्या हवा सभी जगह है? तो नाक से वो लोग मुँह बंद करके जितने भी वो लोग साथी थे, ये बंद करके देखना चाह रहे थे कि वह कितने देर तक अपनी सांस को रोक सकते हैं, लेकिन कुछ ही देर में उनकी सांस टूट जा रही थी और उन्हें बेचैनी महसूस हो रहा था। तब उन्हें इस बात का बताया कि हमारे सांस लेने के लिए हवा बहुत जरूरी है। राधा ने बताया, मेरी दीदी जब ऊँचे पहाड़ों पर घूमने गई थी तो उन्होंने बताया था कि ऊपर पहुँचने पर सांस लेने में उन्हें दिक्कत हो रही थी। ठीक है, तो ऊपर चढ़ने पे सांस लेने में दिक्कत क्यों हो रहा था बच्चों? क्योंकि जितना ज्यादा हम ऊपर जा, जाते हैं उतना ही ऑक्सीजन की मात्रा जो है वायु में कम होती जाती है, इसलिए हमें सांस लेने में परेशानी होती है। सुरेश ने पूछा, भला ऐसा क्यों हुआ? तो सुरेश ने पूछा कि जो दीदी ऊपर गई तो उन्हें सांस लेने में परेशानी क्यों हो रही थी? सीमा ने कहा, क्योंकि धरातल से ऊपर जाने पर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। इसे जरूर अंडरलाइन करें बच्चों, धरातल से ऊपर जाने पर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। दीदी बता रही थी कि पृथ्वी के जिस भाग पर हम रहते हैं वहाँ से लेकर कई सौ किलोमीटर ऊपर तक वायु पाई जाती है, इसे वायुमंडल कहा जाता है। तो ठीक है बच्चों, वायु जो है हम जहाँ पर रहते हैं धरातल यानी धरती से कई सौ किलोमीटर तक वायु पाई जाती है, इसे ही हम क्या कहते हैं? वायुमंडल।
वायुमंडल से हमारी पृथ्वी चारों ओर से घिरी है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है तो वायुमंडल भी उसके साथ क्या होता है बच्चों? घूमता है। तो इन लाइनों को आप पढ़ते समय ज़रूर अंडरलाइन करते जाए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये लाइन होता है, ताकि जब आप रिवीजन करें या किसी अध्याय को आप याद करें, पढ़े या समझे तो आपको तुरंत ये अंडरलाइंस दिखे। क्या आप जानते हैं वायुमंडल छन्ना पत्र का कार्य करता है? यह सूर्य से आने वाली हानिकारक पैराबागनी, पैराबैंगनी किरणों को छनकर पृथ्वी पर भेजता है। तो पैराबैंगनी जो किरणें होती हैं बच्चों, वह काफ़ी हानिकारक होता है, जो हमारे पृथ्वी और जो पृथ्वी पर हम लोग जो रह रहे हैं मनुष्य, सबके लिए हानिकारक होता है। और यह वायुमंडल जो क्या करता है, पैराबैंगनी किरणों को रोकता है, जिसे कौन सा परत रोकता है, जिसे हम ओजोन कहते हैं। हम लोग इसे आगे पढ़ेंगे, तो चलिए आगे देखते हैं। वायुमंडल हमें जीवनदायी वायु तो प्रदान करता ही है, साथ ही पृथ्वी पर निवास करने वाले सभी जीवों के लिए सुरक्षा कवच भी प्रदान करता है। तो ठीक है, क्या करता है बच्चों? सुरक्षा कवच। ठीक है, वायुमंडल जो है हमें वायु देता है और क्या करता है बच्चों? हमारा सुरक्षा कवच भी है। और ये कैसे सुरक्षा कवच है ये हम लोग आगे देखेंगे। रमेश ने कहा, मैंने पढ़ा है कि जब सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आती हैं तो इसका कुछ भाग ही पृथ्वी पर पहुँच पाता है। ये बिल्कुल सही बात है। जब बच्चों सूरज की किरणें पृथ्वी पर आती हैं तो कुछ ही भाग जो है पृथ्वी पर पहुँचता है। यदि वायुमंडल नहीं होता तो सूर्य ही सूर्य की हानिकारक किरणें पृथ्वी पर पहुँच जाती, जिससे पृथ्वी का तापमान इतना अधिक हो जाता कि यहाँ रहना भी मुश्किल हो जाता। तो ठीक है बच्चों, क्या है, पृथ्वी की जो सूरज की जो किरणें हैं वह पृथ्वी पर आ, पूरी तरह से नहीं आती है, क्योंकि वायुमंडल इनसे रोक लेता है। अगर ये पूरी पृथ्वी पर सूरज की किरणें आ जाती तो इसका तापमान, मतलब कि ये पृथ्वी इतना गर्म हो जाता कि शायद यह रहने लायक नहीं होता। वायुमंडल से पृथ्वी पर पहुँचने वाली किरणों किरणों को धरातल ग्रहण पर कुछ किरणों को पुनः परावर्तित कर लौटने लगती हैं। ठीक है, तो क्या होता है बच्चों, जो किरणें पृथ्वी पर आती हैं वह कुछ किरणें पुनः परावर्तित, मतलब वह लौट कर, रिफ्लेक्शन जिसको कहते हैं, वह जाती है लेकिन वह वापस लौट जाती है। क्या होता है बच्चों, वापस लौट जाता है। परावर्तित मतलब वापस लौटना, परावर्तित कर लौटने लगती हैं। तब यह वायुमंडल उनमें से कुछ किरणों को पृथ्वी पर ही रोक देता है। तो वायुमंडल क्या करता है, कुछ किरणों को पृथ्वी पर रोकता है और बहुत सारी किरणें जो है सूर्य की वह परावर्तित मतलब रिफ्लेक्ट होकर वह वापस चली जाती है।
वायुमंडल के कारण ही पृथ्वी पर परावर्तित किरणें पुनः अंतरिक्ष लौटने में अधिक समय लगाती हैं, जिससे पृथ्वी के तापमान को रहने योग्य बनता है। अगर ये किरणें पृथ्वी से परावर्तित होकर अंतरिक्ष लौट जाती तो पृथ्वी इतनी ठंडी हो जाती कि सब कुछ जम जाता। इस बात को समझने का प्रयास करिए बच्चों, फिर से एक बार मैं समझाती हूँ। देखिए, वायुमंडल के कारण ही पृथ्वी पर क्या होता है, जो किरणें आती हैं वह पूरा वह किरणें जो है वायुमंडल के कारण जो है आ, बहुत सारी किरणें लौट जाती हैं। कहाँ लौट जाती हैं बच्चों? अंतरिक्ष में वापस लौट जाती हैं, ठीक है। और अंतरिक्ष में लौटने में जो है उनको बहुत समय लगता है, ठीक है, जिससे पृथ्वी का तापमान जो है वह सामान्य बना रहता है, ठीक है। अगर ये किरणें पृथ्वी से परावर्तित होकर अंतरिक्ष में लौट जाती, पृथ्वी से परावर्तित किरणें परावर्तित होकर अंतरिक्ष लौट जाती तो पृथ्वी इतनी ठंडी हो जाती कि सब कुछ जम जाता। चलिए आगे पढ़ते हैं। सीमा बोल उठी, मेरी दीदी कह रही थी कि जब कभी आकाश में बादल होते हैं तो हमारे यहाँ का तापमान अचानक बढ़ जाता है, ठीक है। ऐसा इसलिए होता है कि क्योंकि सूर्य की जो किरणें परावर्तित होकर अंतरिक्ष में जाने लगती हैं तो वे बादलों के कारण रुक जाती हैं और पुनः यह पृथ्वी पर लौट जाती हैं, जिससे हमारा वातावरण अपेक्षाकृत अधिक गर्म हो जाता है। तो उसने तो क्या होता है बच्चों कि आकाश में जब बादल होते हैं, क्या होता है, जब आकाश में बादल होते हैं, जो जो सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आकर लौटती हैं, वह बादल के होने से क्या होता है कि वह लौट नहीं पाते अंतरिक्ष में, वह फिर से वापस पृथ्वी पर आ जाते हैं और तापमान क्या होता है बच्चों, हमारा गर्म हो जाता है। तभी राधा ने पूछा, पृथ्वी का ऊंचाई वाला भाग पर्वत वाले गर्म होते हैं, पहले पर, पहले गर्म होता है या तल वाला भाग अर्थात मैदान? तो इसने पूछा कि जब गर्म होता है हमारा पृथ्वी तो पहले जमीन गर्म होता है, मतलब जमीन वाला भाग जिसे मैदान कहते हैं वह गर्म होता है कि पर्वत गर्म होता है, ठीक है। तो इसका उत्तर हम लोग आगे देखते हैं। सुरेश बोल उठा, सूर्य की किरणें जब पृथ्वी पर पहुंचती हैं तो पहले पर्वत पर पहुंचती हैं, बाद में मैदान पर, ठीक है। तो कहाँ पहुंचती है बच्चों? पहले पर्वत पर पहुंचती हैं, बाद में मैदान पर। इसलिए पहले पर्वत गर्म होना चाहिए, किंतु ऐसा नहीं होता, ठीक है। पहले सूरज की किरणें कहाँ पहुंचती हैं बच्चों? जब सूरज की किरणें आ रही हैं तो पर्वत ऊंचा होता है, तो पर्वत पर पहुंचना चाहिए और पर्वत पर पहुंचती हैं बाद में मैदान पर। लेकिन पहले पर्वत गर्म होना चाहिए, बाद में मैदान, लेकिन ऐसा नहीं होता है। यह वायुमंडल ऊपर से नहीं बल्कि नीचे से गर्म होता है। इस बात को भी अंडरलाइन करिए। वायुमंडल ऊपर से नहीं गर्म होता है, कहाँ से गर्म होता है बच्चों? नीचे से गर्म होता है।
जब धरती का ठोस धरातल गर्म होता है तो उसके संपर्क वाले वायुमंडल की परतें पहले गर्म होती हैं एवं उत्तरोत्तर ऊपर की ओर गर्मी प्रवाहित होती रहती है। स्पष्ट है, जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, गर्मी कम होती जाती है। ठीक है? तो क्या होता है बच्चों कि सबसे पहले जो धरातल है वह गर्म होता है, उसके बाद जो उसके आसपास की वायुमंडल होती है वह गर्म होती है एवं उत्तरोत्तर ऊपर की ओर गर्मी प्रवाहित होती रहती है। और क्या होता है बच्चों, गर्मी ऊपर प्रवाहित होती रहती है। अब है आगे नेक्स्ट हमारा वायुमंडल का संघटन। ठीक है, शाम घिर आई थी, सभी बच्चे घर की ओर जा रहे थे, तभी एक गुब्बारे वाला उधर से गुजरा। बच्चों ने गुब्बारे खरीदे, सीमा ने भी गैस वाले गुब्बारे खरीदे। देखिए, एक बच्चों तो होता है जो हम मुँह से फुलाते हैं गुब्बारे, और एक गुब्बारा कौन सा होता है जो गैस भरकर फुलाया जाता है। उसका गुब्बारा हवा में ऊपर उड़ रहा था। कौन सा गुब्बारा? जो उस गुब्बारे में गैस भरा था। रमेश ने पूछा, मैं जब गुब्बारा फुलाकर हवा में ऊपर करता हूँ तो यह ऊपर की ओर क्यों नहीं जाता? ठीक है, तो रमेश क्या किया था, उसने मुँह से अपने या किसी चीज से गुब्बारा फुलाया था और वह ऊपर नहीं जा रहा था, लेकिन सीमा का गुब्बारा गैस भरा था तो वह ऊपर जा रहा था। तो पूछा इसने ऐसा क्यों है? सीमा ने राधा से पूछा, राधा तुम बताओ तो। राधा ने कहा, मुझे नहीं पता। सुरेश बोला, मैं बताता हूँ। देखो, जब मुँह से हवा भरते हैं तो गुब्बारे में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरती है। पता है बच्चों, जब हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो जब हम गुब्बारे में हवा भरते हैं तो कौन सा गैस जाता है बच्चों? वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरती है। जैसे गुब्बारे वाले में हाइड्रोजन गैस होती है, और गैस वाले गुब्बारे में कौन सी गैस होती है बच्चों? हाइड्रोजन गैस होती है। और जो मुँह से फुलाते हैं वह कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। क्योंकि हाइड्रोजन गैस ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड हवा से हल्की है, अतः वह ऊपर की ओर उठती है। तो इस गैस आ, मतलब जो गैस भरा होता है गुब्बारे में वह हाइड्रोजन गैस भरा होता है, और हाइड्रोजन गैस जो होता है बच्चों वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस से हल्का होता है, इसलिए हल्का होने से वह बैलून जो है ऊपर उठने लगता है। राधा ने पूछा, वायुमंडल में कौन कौन सी गैस है? तो बच्चों वायुमंडल में कौन कौन सी गैस होती है? देखिए, नाइट्रोजन जो 78 प्रतिशत होता है, अठहत्तर दशमलव शून्य तीन प्रतिशत, ऑक्सीजन 20.99 percent, argon 0.94 percent, carbon dioxide 0.03 percent, hydrogen, helium और ओजोन 0.01 परसेंट, सब मिला के 100 परसेंट। मतलब ये सारी गैसें जो हैं हमारे वायुमंडल में पाई जाती हैं।
चलिए आगे चलते हैं। संघनन, ठीक है? वह प्रक्रिया है जिसमें जल वाष्प सूक्ष्म कणों के आसपास एकत्रित होते हैं, जिनसे बाद में वर्षण होती है, संघनन कहलाता है। ठीक है, क्या होती है बच्चों? वर्षा होती है। संघनन को हम इंग्लिश में कंडेंसेशन कहते हैं। उसमें क्या होता है? जो जल वाष्प, ठीक है, क्या होता है हमारे वायु में? जल की जल का वाष्प होता है। सीमा बोली, वायुमंडल में कई गैसें उपस्थित है जिनमें नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक अठहत्तर दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है, जबकि ऑक्सीजन 20.9 परसेंट है। इसके अतिरिक्त carbon dioxide, helium, ozone, argon एवं हाइड्रोजन भी वायुमंडल में पाए जाते हैं। इसके अलावा सूक्ष्म धूलकण पाए जाते हैं जो संघनन प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। संघनन ही जब होता है, जब बच्चों जल का जब वाष्प होता है, उसी के बाद जो है वर्षा होती है। वातावरण में इन गैसों का प्रभाव नज़र आता है। कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल कार्बन आदि को ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। तो इसको ज़रूर अंडरलाइन करिए बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड को, क्लोरोफ्लोरोकार्बन को कौन सी गैस कहते हैं बच्चों? ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। क्योंकि यह वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकृत उष्मा को, विकृत मतलब फैला हुआ, ठीक है, विकृत उष्मा को, जो उष्मा हमारे पृथ्वी पर फैली हुई रहती है, उसको ग्रीन हाउस जो है क्या करता है बच्चों, पृथ्वी पर रोक कर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करता है, ठीक है। तो ग्रीन हाउस क्या करता है, इन जो उष्मा है इसको पृथ्वी पर रोक कर रखता है। राधा ने कहा, मैंने सुना है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस की बढ़ती मात्रा के कारण काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। रमेश ने कहा, बिल्कुल ठीक, परंतु कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में ही पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भो, द्वारा भोजन बनाते हैं, जिसके कारण पर्यावरण की पूरी खास श्रृंखला एवं अतः हमारा जीवन संभव है। स्थलीय विकिरण में सूर्य द्वारा प्राप्त उष्मा दीर्घ तरंगों में बदल जाती है। क्या होता है बच्चों? स्थलीय मतलब स्थल मतलब ज़मीन, विकिरण मतलब जो हमारा रेडिएशन होता है, जो सूर्य से जो किरणें आती हैं, उष्मा दीर्घ तरंगों में बदल जाती है, जिसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस आसानी से सोख लेती है और इस तरह पृथ्वी पर अचानक उष्मा बनी रहती है, आवश्यक उष्मा बनी रहती है, जिससे हमारा जीवन संचालित होता रहता है। वर्तमान समय में हमारी आधुनिक जीवन शैली के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में अत्यधिक वृद्धि हो रही है। क्या हो रहा है बच्चों? कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वायुमंडल में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अत्यधिक मात्रा में स्थलीय विकिरण की उष्मा को कार्बन डाइऑक्साइड गैस सोख लेती है। तो क्या होता है बच्चों? जो स्थलीय मतलब स्थल पर यानी ज़मीन पर जो भी उष्मा है उसको क्या करता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है क्या करता है? सोख लेता है।
इसी कारण भूमंडलीय तापमान में वृद्धि हो रहा है। तो हमारा जो भूमंडल यानी हमारा जो यहाँ का वायुमंडल में जो है तापमान जो है क्या बच्चों, वृद्धि हो रहा है मतलब वो बढ़ रहा है। और जलवायु की दशाओं में भी परिवर्तन नज़र आ रहा है तथा भूमंडल तापन हो रहा है। राधा ने पूछा, इससे क्या परेशानी होगी? मतलब अगर कार्बन डाइऑक्साइड हमारे वायुमंडल में बढ़ रहा है तो इससे परेशानी क्या क्या होगी? सीमा ने बताया, इससे पृथ्वी के तापमान में भी बढ़ोतरी तो हो ही रही है, जिसमें ध्रुवों पर तथा ऊँचे भागों में जमी बर्फ़ पिघल रही है। तो क्या हो रहा है बच्चों, ज़्यादा तापमान होने से जो बर्फ़ है वह पिघल रहा है। फलस्वरूप समुद्र के जल स्तर में वृद्धि हो रही है। तो क्या हो रहा है बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ने से समुद्र के जल स्तर में वृद्धि हो रही है। इसके परिणाम स्वरूप तटीय क्षेत्रों में जल स्तर बढ़ जाएगा, जिससे तटीय भाग जलमग्न हो सकते हैं। कई द्वीपों का अस्तित्व भी समाप्त हो जाएगा। क्या होगा बच्चों, बहुत सारे द्वीपों का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। द्वीप जो होते हैं वो पानी के बीच में होते हैं और पानी का जल स्तर बढ़ने से वह द्वीप जो है क्या होगा बच्चों, डूब जाएँगे। जैसे गंगा नदी के डेल्टा के कुछ द्वीप पूरी तरह जलमग्न हो गए, मतलब पूरा जल में भर गए, डूब गए। वहाँ के लोग भी दूसरी जगह पलायन कर गए हैं। साथ ही जलवायु में भी परिवर्तन आ सकता है, परिणाम स्वरूप कुछ पौधे तथा पशु लुप्त हो सकते हैं। ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने से बहुत सारे पेड़ पौधे, बहुत सारी प्रजातियाँ जो हैं वो लुप्त हो सकती हैं, जल का स्तर बढ़ सकता है, समुद्र का जल स्तर बढ़ सकता है और बहुत सारे द्वीप डूब सकते हैं। राधा ने पूछा फिर आगे, क्या ठंडे प्रदेशों में भी ऐसा ही है? सुरेश ने कहा, नहीं, ठंडे प्रदेशों में कृषि उत्पादन के लिए उचित तापमान का अभाव रहता है। ऐसी स्थिति में वहाँ के लोग कांच या प्लास्टिक के पारदर्शी सीट के ऐसे घर बनाते हैं जिसमें सूर्य की किरणें प्रवेश तो कर पाती हैं परंतु बाहर नहीं निकल पाती। यह ग्रीन हाउस कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? ग्रीन हाउस। मतलब एक तरह शीशे का या प्लास्टिक का घर होता है जिसमें सूर्य का किरण अंदर आ जाता है लेकिन वह बाहर नहीं जा पाता। ठीक है, ठंडे प्रदेशों में आ, सब्जी उगाने के लिए तापमान थोड़ा ज्यादा चाहिए, इसीलिए ऐसे ग्रीन हाउस बनाए जाते हैं और उसमें तापमान में वृद्धि होती है और सब्जी के उत्पादन के लिए यह उपयोगी होता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है वायुमंडल की संरचना। तो देखिए वायुमंडल की संरचना। रमेश ने पूछा, क्या पृथ्वी की सतह के ऊपर भी कोई परत है? सीमा बोली, हाँ, पृथ्वी की सतह के करीब एक हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल का विस्तार पाया जाता है। कहाँ तक पाया जाता है बच्चों? एक हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल का विस्तार, मतलब वायुमंडल फैला हुआ है।
ऊंचाई के साथ साथ वायुमंडल के तापमान एवं दाब में बदलाव होता रहता है। इस बदलाव के आधार पर वायुमंडल को पाँच परतों में बांटा गया है। बच्चों, वायुमंडल को कितने परतों में बांटा गया? पाँच परतों में। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल, बहिर्मंडल। ठीक है? राधा ने पूछा, यह मंडल क्या है? इनका क्या महत्व है? सुरेश ने कहा, मैं तुम्हें इन मंडलों के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले क्षोभ मंडल है। देखिए बच्चों, यहाँ पे क्षोभ मंडल है, ठीक है? इसके बाद समताप मंडल, फिर उसके बाद मध्य मंडल, फिर यहाँ पे देखिए ऊर्ध्व मंडल, उसके बाद यहाँ पे बहिर्मंडल, ठीक है? इसको भी हम ऊर्ध्व मंडल कहते हैं, ठीक है? चलिए तो सबसे पहले क्षोभ मंडल है। यह वायुमंडल की सबसे निचली सबसे निचली एवं महत्वपूर्ण परत है। मौसम संबंधी परिवर्तन इसी मंडल में होते हैं। तो शुभ मंडल में क्या होता है बच्चों? मौसम का जो परिवर्तन होता है इसी मंडल में होता है। इसकी औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है। क्षोभ मंडल की ऊंचाई व विस्तार सभी स्थानों पर एक समान नहीं होती है। विषुवतीय क्षेत्रों में इसकी लंबवत विस्तार अधिक होती है, जबकि ध्रुवीय क्षेत्रों में कम होती है। यहाँ जल वाष्प एवं धूलकण अधिकता से मिलते हैं। मौसम संबंधी सभी घटनाएँ इसी मंडल में घटित होती हैं। इस मंडल में जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं, तापमान कम होता जाता है। क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा को क्षोभ सीमा कहते हैं, इसके ऊपर समताप मंडल है। तो इस मंडल का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि मौसम से संबंध जितनी भी घटनाएँ होती हैं, वह क्षोभ मंडल में होती हैं, ठीक है? नेक्स्ट हमारा है बच्चों समताप मंडल। समताप मंडल का आरंभ क्षोभ मंडल के बाद होता है। इस मंडल का फैलाव करीब 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। इस मंडल के निचले भाग में अर्थात 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान स्थिर रहता है। मतलब तापमान स्थिर रहता है मतलब तापमान एक जैसा रहता है। इसके बाद जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते तापमान तेज़ी से बढ़ता है। ऐसा होने का प्रमुख कारण इस परत के ऊपर में ओजोन की परत पाई जाती है। इसमें क्या पाया जाता है बच्चों? समताप मंडल में ओजोन की परत पाई जाती है, क्योंकि यह परत सूर्य की पैराबैंगनी किरणों को सोख लेता है। यह मंडल हवाई जहाज़ की उड़ान के लिए उपयुक्त है। किसके उड़ान के लिए बच्चों? हवाई जहाज़ की उड़ान के लिए। क्या करता है? यह ओजोन परत जो है बच्चों, ये जो पैराबैंगनी किरणें हैं, जो काफ़ी हानिकारक होती है हमारे पृथ्वी के लिए और हमारे मनुष्य और पशु पक्षियों के लिए, इसे ये ओजोन परत सोख लेता है इस पैराबैंगनी किरणों को। अब है मध्य मंडल। यह समताप मंडल के ठीक ऊपर वाली परत है। यह क्या है बच्चों? समताप मंडल के ऊपर पाई जाती है मध्य मंडल। इसकी ऊंचाई करीब 80 किलोमीटर है। यहाँ ऊंचाई के बाद तापमान घटता है। क्या होता है बच्चों? यहाँ जब ऊँचा जाते हैं और तो क्या होता है? तापमान घट जाता है। यह मंडल अंतरिक्ष आने वाले उल्का पिंडों, क्या होता है बच्चों, जो अंतरिक्ष से कई उल्का पिंडे हमारे पृथ्वी की तरफ़ आती हैं, लेकिन यह जो मध्य मंडल है उन्हें वह रोक लेता है, ठीक है? प्रवेश करते घर्षण के कारण जल जाते और पृथ्वी पर पहुँच नहीं पाते। तो ये उल्का पिंड आते आते क्या करते, मध्य मंडल इसको रोक लेता है और घर्षण होता और ये उल्का पिंड जल जाते हैं, जिससे ये पृथ्वी पर पहुँच नहीं पाते हैं। आयन मंडल या बाह्य मंडल, ठीक है, आयन मंडल या बाह्य मंडल। वायुमंडल की इस परत में ऊंचाई बढ़ने के तापमान तापमान भी तीव्रता से बढ़ता है। आयन मंडल इस परत का एक भाग है। पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगे, ठीक है बच्चों, इसी परत से परावर्तित होकर पृथ्वी पर आती हैं। तो जितनी तरंगे होती हैं, चाहे वो रेडियो की हो, टेलीविज़न की हो, दूरदर्शन जो हम देखते हैं, यह जो है बाह्य मंडल से ही उसकी किरणें तरंगे परावर्तित होकर हमारे पास आती हैं। बाह्य मंडल का फैलाव 80 से 400 किलोमीटर तक है। कहाँ तक है बच्चों? 80 से 400 किलोमीटर तक। बहिर्मंडल, यह वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है। कौन सी है बच्चों? सबसे ऊपरी परत है। यह वायु की पतली परत होती है। हल्की गैस जैसे हीलियम, हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती हैं। तो यहाँ पर जो गैसें पाई जाती हैं बच्चों, वो अंतरिक्ष में तैरती रहती हैं। रमेश ने कहा, तब तो हम सभी कई परतों से घिरे हैं। सुरेश ने कहा, बिल्कुल ठीक, यही परत कई तरह से हमें प्रभावित करते हैं। राधा ने कहा, इन बातों में तो हमें समय का ध्यान ही नहीं रहा, ध्यान ही नहीं रहा। देखो सूर्यास्त हो गया है। सभी ने सूर्य की दिशा में देखा, जो बहुत बड़ा व संतरे रंग का लग रहा था। सूर्य के इस रूप को देखकर सभी रोमांचित थे और इसी की चर्चा करते हुए घर की ओर चल पड़े। तो हमने ये पढ़ा बच्चों, जो चैप्टर पढ़ा वायुमंडल के बारे में पढ़ा। वायुमंडल में जो है कितनी परतें होती हैं? पाँच परतें होती हैं। उन परतों में क्या-क्या होता है? जैसे क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल जो है मौसम संबंधी घटनाएँ होते हैं। समताप मंडल जिसमें ओजोन परत पाया जाता है, पैराबैंगनी किरणों को रोक लेता है। मध्य मंडल हमारा उल्का पिंडों से हमारी पृथ्वी की रक्षा करता है। बाह्य मंडल में रेडियो तरंगे होती हैं, दूरदर्शन की तरंगे होती हैं, टेलीविज़न की, जो परावर्तित होकर हमें पृथ्वी पर आती हैं। और लास्ट बर्ही मंडल जो सबसे ऊपर का परत होता है, और यह परत जो क्या होता है बहुत पतली होती है और इस परत में हाइड्रोजन और हीलियम जैसी गैसें तैरती रहती हैं, ठीक है।